महाविद्यालय के यूट्यूब चैनल पर सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। मैं VIKASH BHARIA, सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय महिला महाविद्यालय झुंझुनू। विद्यार्थियों, पिछला जो वीडियो था उसमें हमने उदारवादी राष्ट्रवाद के बारे में चर्चा की थी और उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे उग्र राष्ट्रवाद के बारे में या उग्रवादी राष्ट्रवाद के बारे में। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में जो कालक्रम है या जो युग है उसको हम तीन महत्वपूर्ण कालखंडों में बांटते हैं। पहला है वो उदारवादी राष्ट्रवादी युग, जो अठारह से लेकर और 1905 तक था। दूसरा जो युग है वो है उग्र राष्ट्रवादी युग, जो 1906 से लेकर 1920 तक था। और तीसरा जो युग है जिसको हम गांधी युग के नाम से जानते हैं वो 1920 से लेकर और उन्नीस सौ सैंतालीस तक था। देखिए, जब उदारवादी अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल नहीं हो पाए तो एक ऐसे वर्ग का उदय हुआ या कुछ ऐसी घटनाएँ घटित हुई जिनसे भारतीय राष्ट्र के अपेक्षाकृत युवा वर्ग को पूर्ण स्वतंत्रता की मांग करने के लिए प्रेरित किया और संवैधानिक साधनों, विशेषतया नरम संवैधानिक साधनों के प्रति अविश्वास की भावना को जन्म दिया और उन्होंने पूर्ण स्वतंत्रता की मांग और उसकी प्राप्ति हेतु जन आंदोलन के मार्ग को अपनाने वाली बात कही और इसी विचारधारा को हम उग्र राष्ट्रीयता के नाम से जानते हैं। अब देखिए, हम उन कारणों के ऊपर चर्चा करेंगे जो उग्र राष्ट्रवाद या उग्र राष्ट्रीयता के उदय के लिए उत्तरदायी थे। विभिन्न प्रकार की ऐसी घटनाएँ घटित हुई, ऐसी परिस्थितियाँ बनी जिनसे उग्र राष्ट्रीयता या उग्र राष्ट्रवाद का उदय होना स्वाभाविक था। अब एक एक करके हम उन बिंदुओं के ऊपर चर्चा करते हैं जो उग्र राष्ट्रवाद के उदय के लिए उत्तरदायी थी। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि उदारवादी जो थे उनके प्रयासों से एक महत्वपूर्ण सुधार अधिनियम अंग्रेजों ने पारित किया, जिसको हम अठारह सौ बानवे के सुधार अधिनियम के नाम से जानते हैं। लेकिन ये जो संवैधानिक सुधार जो था, ये संवैधानिक सुधारों की दिशा में राष्ट्रीय कांग्रेस के सात वर्ष वर्षों के प्रयत्नों का परिणाम था।
लेकिन यह अधिनियम स्वयं में निहित कमियों और त्रुटियों के कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को और सामान्य जो भारतीय जो नागरिक थे उनको संतुष्ट नहीं कर सका। अधिनियम में जो निर्वाचन की व्यवस्था थी उसको बहुत घुमा फिरा कर रखा गया। गैर सरकारी सदस्यों की संख्या कम थी और परिषदों के कार्यों तथा अधिकार बहुत सीमित थे। इस अधिनियम की उपयुक्त त्रुटियों के कारण संवैधानिक पद्धति के आधार पर कुछ प्राप्त करने की जो आशा है वो समाप्त हो गई और अब कांग्रेस के अंदर और बाहर एक ऐसे वर्ग का जन्म हुआ जो कर्मिक परिवर्तन के साथ साथ आधारभूत परिवर्तन और संवैधानिक साधनों और प्रार्थना के स्थान पर आंदोलन के मार्ग को अपनाने पर जोर देने लगा। तो पहला जो कारण तो ये था कि जो अठारह सौ बानवे का जो सुधार अधिनियम पारित किया था उदारवादियों के प्रयासों से अंग्रेज़ों ने, वो भारतीय जनता और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लिए पर्याप्त नहीं था। दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण जो कारण है उग्र राष्ट्रवादियों के उदय का या उग्रवादी राष्ट्रवाद के उदय का, वो ये है कि कांग्रेस के जो प्रारंभिक जो नेता थे उदारवादी, जिनको हम कहते हैं या उदारवादियों की संज्ञा देते हैं, वो पाश्चात्य शिक्षा और सभ्यता से प्रभावित थे और उनकी जो मानसिकता थी वो ब्रिटिश शासन को भारत के हित में सम, समझने की थी या मानने की थी। लेकिन कालांतर में धीरे धीरे भारत में धार्मिक पुनरुत्थान हुआ और उसका परिणाम ये निकला कि कांग्रेस के अंदर ही एक ऐसे वर्ग का जन्म हुआ जो भारतीय धर्म, सभ्यता और संस्कृति के गौरव से पूर्णतया परिचित था और जिसका विश्वास विदेशी शासन की समाप्ति में था। स्वामी विवेकानंद ने जो अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में सर्वधर्म सम्मेलन हुआ था, उसमें हिंदू धर्म की विजय का जो परचम लहराया था और अरविंद घोष और तिलक आदि जो उग्रवादी, जो राष्ट्रवादी जो नेता थे, वो सब धार्मिक पुनरुत्थान के ही परिणाम थे। तो दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण जो कारण है उग्र राष्ट्रवाद के उदय में, वो ये है कि धार्मिक पुनरुत्थान और सांस्कृतिक नवजागरण, यानी एक ऐसे वर्ग का निर्माण हुआ कांग्रेस के अंदर ही जो पाश्चात्य शिक्षा और सभ्यता के स्थान पर भारतीय संस्कृति, भारतीय धर्म, भारतीय सभ्यता इसके गौरव से परिचित था और उसने विदेशी शासन को समाप्त करने का जो बीड़ा है वो उठाया। तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण जो कारण है भारत में उग्रवादी राष्ट्रवाद के उदय का, वो ये है प्राकृतिक प्रकोप। तो प्राकृतिक जो प्रकोप है उसमें प्राकृतिक प्रकोप के अंदर देखिए 19वीं सदी के उत्तरार्ध में भारत को अनेक प्रकार के प्राकृतिक प्रकोपों का सामना करना पड़ा। अठारह से लेकर 1900 तक 25 वर्षों में देश में अनेकों बार अकाल पड़े और उनमें सबसे जो भीषण जो अकाल था वो अठारह सौ छियानवे सत्तानवे का अकाल था, जिसका प्रभाव सात करोड़ जनसंख्या और सत्तर हज़ार वर्ग मील क्षेत्र पर पड़ा। इस भयानक अकाल के समय ब्रिटिश शासन द्वारा किसी प्रकार की कोई सहायता प्रदान नहीं की गई भारतीयों को और उनके जो कार्य थे बहुत धीमे थे, अपर्याप्त थे और शासन का रुख इतना उपेक्षापूर्ण था कि इसका परिणाम यह है कि जनता तो भूख मर रही थी, लेकिन अठारह सौ सत्तानवे में विक्टोरिया का जयंती उत्सव मनाने के लिए शाही दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया और इस शाही दरबार के आयोजन में जनता का जो पैसा था वो पानी की तरह लुटाया गया, बहाया गया। अकाल की यातना से अभी मुक्ति नहीं मिली थी कि बम्बई प्रांत के दक्षिणी भाग में भयंकर प्लेग फैल गया और अकाल का सामना करने में सरकार ने जितनी निष्क्रियता दिखाई थी, प्लेग का सामना करने में भी उतनी अधिक अविवेकपूर्ण और निर्दयी सक्रियता अपनाई गई। तो दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण जो घटना थी, पहला तो था अकाल और दूसरा था प्लेग, और इन प्राकृतिक प्रकोपों के समय ब्रिटिश सरकार ने भारतीयों का किसी भी प्रकार का कोई सहयोग नहीं किया और उनके समाधान में किसी भी प्रकार की कोई रुचि है वो नहीं दिखाई। अगली जो सबसे महत्वपूर्ण जो कारण है उग्रवादी राष्ट्रवादी आंदोलन के उदय का, वो है आर्थिक असंतोष। आर्थिक असंतोष के अंतर्गत सरकार द्वारा निरंतर भारत विरोधी नीति अपनाई जा रही थी। अठारह सौ चौरानवे में विदेशी माल पर आयात कर समाप्त कर दिया गया। इससे जो देसी जो सामान है वो तो महँगा हो गया और विदेशी जो सामान है वो भारत में सस्ते दामों पर बिकने लगा। सरकार की इस नीति के विरोध में भारतीयों ने स्वदेशी आंदोलन चलाया और इसके अतिरिक्त शिक्षण संस्थानों में वृद्धि के साथ साथ शिक्षित भारतीयों की जो संख्या है उसमें भी वृद्धि हुई। लेकिन शासन के द्वारा शिक्षित भारतीयों को उनकी योग्यता के अनुसार कोई पद और नौकरी प्रदान नहीं की गई, जिससे भारतीयों में निराशा और तीव्र असंतोष का जो भाव है वो जागृत हुआ। तो ये जो चौथा कारण था वो आर्थिक असंतोष था। पांचवा जो सबसे महत्वपूर्ण कारण है उग्रवादी राष्ट्रवादी आंदोलन के उदय का, वो ये है कि भारतीयों के साथ कटुता और अंग्रेजों का अहंकारपूर्ण व्यवहार। भारतीयों के साथ कटु और अहंकार युक्त व्यवहार किया जाता था। दिन प्रतिदिन के जीवन में भारतीयों के साथ अपमानजनक व्यवहार किया जाता था। अनेक बार ब्रिटिश सैनिकों और अन्य व्यक्तियों ने भारतीयों के साथ घातक मारपीट की।
और अंग्रेज़ अधिकारी दंड देने से बच गए। या यदि मान लीजिए वो भारतीयों के साथ इस प्रकार का कोई व्यवहार करते थे तो उनको बिल्कुल साधारण सा दंड दे दिया जाता था और उनको छोड़ दिया जाता था। तो इस प्रकार की जो भारतीयों के प्रति अंग्रेज़ों का जो अहंकार युक्त और जो कटुता का जो व्यवहार था, वो भी उग्र राष्ट्रवाद के उदय का एक प्रमुख कारण बना। अगला जो कारण है उग्र राष्ट्रवादियों के उदय का, वो है कि विदेशों में भारतीयों के साथ दुर्व्यवहार किया जाता था। ब्रिटिश उपनिवेशों में, विशेषकर नेपाल और दक्षिणी अफ्रीका में भारतीयों के साथ ब्रिटिश सरकार का जो व्यवहार था वो दुर्व्यवहार था और असंतोष का एक अन्य कारण था। इस दुर्व्यवहार के कारण 1903 में दक्षिणी अफ्रीका से लौटकर डॉक्टर बी एस मुंजे ने दुखपूर्वक कहा था कि हमारे शासक इस बात पर विश्वास नहीं करते कि हम भी मनुष्य हैं। भारतीयों के द्वारा यह अनुभव किया गया कि उन भारतीयों के साथ भारत राष्ट्र की पराधीनता के कारण ही दुर्व्यवहार किया जा रहा है और इसकी समाप्ति का एकमात्र उपाय भारत के लिए स्वतंत्रता की प्राप्ति है। तो अगला जो कारण था उग्र राष्ट्रवादियों के उदय का, वो था कि विदेशों में भारतीयों के साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया जाना, अहंकारपूर्ण व्यवहार करना। अगला जो सबसे महत्वपूर्ण कारण है वो है पश्चिम के क्रांतिकारी विचारों का प्रभाव। देखिए, विदेशों में जो घटनाएँ घटी उनका भारतीयों के ऊपर प्रभाव पड़ा। जब भारतीयों ने अंग्रेजी भाषा और पाश्चात्य साहित्य को पढ़ा और जब शिक्षा है उसका भारतीयों के ऊपर प्रभाव पड़ा, वो अधिक शिक्षित हुए, तो उन्होंने मेजनी को पढ़ा, बर्क को पढ़ा, गैरीबाल्डी को पढ़ा और वाशिंगटन के स्वतंत्रता के लिए जो प्रेरित करने वाले भाषण हैं वो पढ़े। अमेरिका का स्वतंत्रता युद्ध, आयरलैंड का संघर्ष, इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति। जब ये इतिहास पढ़ा तो भारतीयों के प्रति अपने देश को स्वतंत्र कराने की जो मांग है वो बढ़ी और उन्होंने उग्र राष्ट्रीयता का जो मार्ग है वो चुना। तो कहने का मतलब है कि पश्चिम के जो क्रांतिकारी विचार हैं उनका प्रभाव भी भारतीय, भारतीयों के ऊपर पड़ा पड़ा और उग्र राष्ट्रवाद का उदय हुआ। देखिए, अगला जो कारण है वो है कि भारत के बाहर होने वाले विशेष परिवर्तन। इसी समय देखिए विदेशों में अनेक प्रकार के परिवर्तन हुए, जैसा कि अठारह सौ छियानवे में अफ्रीका के एक छोटे से देश अबिसीनिया द्वारा यूरोप के विशाल देश इटली और 1904 और 5 में जापान के द्वारा रूस को पराजित करना, ये ऐसी घटनाएँ थी जिन्होंने भारतीयों में ये विचार उत्पन्न किया कि ब्रिटेन के विरुद्ध स्वाधीनता के संघर्ष में सफलता प्राप्त की जा सकती है। पर्शिया, चीन, टर्की, आयरलैंड में इसी प्रकार के आंदोलन चल रहे थे।
इन्होंने भी स्वतंत्रता आंदोलन में भारतीयों को और अधिक प्रोत्साहित किया। कहने का मतलब ये है कि छोटे छोटे देशों ने जब बड़े बड़े राष्ट्रों को पराजित करना प्रारंभ कर दिया तो भारतीय लोगों या भारतीय जो जनमानस था उसके दिमाग में भी ये भावना आई कि हम हम भी अंग्रेज़ों को पराजित कर सकते हैं। तो इस प्रकार जो भारत के जो बाहर अन्य देशों में जो परिवर्तन हो रहे थे, उससे भी भारत में उग्र राष्ट्रवाद जो है वो पनपने में मदद मिली। अगली जो सबसे महत्वपूर्ण बात ये है कि उग्र राष्ट्रवाद के विकास में तीन जो प्रमुख नेता थी, तीन जो प्रमुख नेता थे, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और विपिन चंद्र पाल। इनका नेतृत्व बहुत महत्वपूर्ण था। ये नेता अटूट देशभक्त और ब्रिटिश शासन के कटु शत्रु थे। और जैसा कि तिलक ने कहा था कि स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, तो इस प्रकार के जो नेतृत्व था वो भी उग्र राष्ट्रवाद के विकास में एक महत्वपूर्ण तरीके से साबित हुआ। लाला लाजपत राय ने भी कहा था कि अंग्रेज भिखारी से सबसे अधिक घृणा करते हैं और मैं सोचता हूँ कि भिखारी घृणा का पात्र है, अतः हमारा ये कर्तव्य है कि हम इस प्रकार सिद्ध करें अपने आप को कि हम भिखारी नहीं हैं। तो इस प्रकार तीनों जो नेता थे, लाल राय, बाल गंगाधर तिलक और विपिन चंद्र पाल, इन तीन इन तीनों का जो कुशल नेतृत्व भारतीयों को मिला, उससे भारत में उग्र राष्ट्रवादी जो भावना है उसका विकास हुआ। अगली जो सबसे महत्वपूर्ण जो बात है वो है कि लॉर्ड कर्जन का प्रतिक्रियावादी शासन। भारत में उग्र राष्ट्रवाद के उदय का यदि कोई एक कारण सबसे अधिक महत्वपूर्ण हम माने या स्वीकार करें तो वो ये है कि लॉर्ड कर्जन का प्रतिक्रियावादी शासन। अठारह सौ अट्ठानवे से 1905 तक भारत के गवर्नर गवर्नर जनरल के रूप में नौकरशाही के साक्षात प्रतिरूप लॉर्ड कर्जन ने ब्रिटिश साम्राज्य के लिए वही कार्य किया जो मुगल साम्राज्य के लिए औरंगज़ेब ने किया था। कहने का मतलब है कि एक प्रकार से जो ब्रिटिश सरकार के पतन का जो कारण बने वो लॉर्ड कर्जन बने। मुगल साम्राज्य के पतन के लिए जो कार्य औरंगज़ेब ने किए थे, लॉर्ड कर्जन ने वैसे ही कार्य ब्रिटिश सरकार के पतन के लिए किए। देखिए 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया गया और विश्वविद्यालय की सीनेट और सिंडिकेट में भारतीयों का प्रतिनिधित्व है वो कम कर दिया गया। 1903 में दिल्ली में विराट दरबार का आयोजन किया गया और इसमें काफ़ी धन है वो पानी की तरह बहाया गया। 1905 में कलकत्ता विश्वविद्यालय के कुलपति पद से दिए गए दीक्षांत भाषण में कहा था, कि भारतीयों में सत्य के प्रति आस्था नहीं है। वास्तव में भारतवर्ष में सत्य को भी कभी आदर्श माना ही नहीं गया है। तो इस प्रकार के जो विचार हैं, ये लॉर्ड कर्जन ने दिए और ये जो लॉर्ड कर्जन की जो प्रतिक्रियावादी नीति थी, यही आगे चलकर ब्रिटिश सरकार के पतन का कारण बनी। अगला जो सबसे महत्वपूर्ण जो कार्य जो लॉर्ड कर्जन ने किया, वो था बंगाल का विभाजन। 16 अक्टूबर 1905 को लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन कर दिया और यद्यपि ये जो विभाजन था, ये सरकार के विभाजन के पक्ष में सरकार का तर्क ये था कि बंगाल जैसे बड़े प्रांत पर एक ही केंद्र से शासन नहीं किया जा सकता और सुशासन के हित को देखते हुए उसका विभाजन आवश्यक है। लेकिन इस संबंध में प्रसिद्ध जो विद्वान हैं जकारिया, वो लिखते हैं कि उद्देश्य और प्रभाव की दृष्टि से बंगाल में के विभाजन का कार्य नितांत धूर्ततापूर्ण था। वास्तव में बंगाल में ये जो काम किया गया, ये लॉर्ड कर्जन का फूट डालो राज करो की नीति का ही एक परिणाम था। तो इस प्रकार से लॉर्ड कर्जन की जो प्रतिक्रियावादी नीति थी, वो भी भारत में उग्र राष्ट्रवाद के उदय का प्रमुख कारण बनी। अब देखिए, उदार उदारवादियों की तुलना में उग्रवादियों के जो साधन थे वो भिन्न थे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि उदारवादियों ने जो साधन अपनाए थे उनमें प्रार्थना पत्र, स्मृति पत्र, याचिकाएँ, शिष्टमंडल, इस प्रकार के साधन उदारवादियों ने अपनाए थे। लेकिन जब उदारवादी अपने इन साधनों के माध्यम से सफल नहीं हुए तो इनको एक प्रकार से राजनीतिक भिक्षावृत्ति की संज्ञा प्रदान करते हुए इनमें कुछ परिवर्तन किए और इन साधनों के स्थान पर बहिष्कार, स्वदेशी, राष्ट्रीय शिक्षा, निष्क्रिय प्रतिरोध, इस प्रकार के साधनों को उग्र राष्ट्रवादियों द्वारा अपनाया गया कि विदेशी माल का बहिष्कार किया जाए, अधिक से अधिक स्वदेशी माल को काम में लिया जाए, राष्ट्रीय शिक्षा यानी विदेशों के जो जितने भी विश्वविद्यालय, सरकारी कॉलेज, स्कूल थे किया जाए और स्वदेशी जो अपना, अपनी जो शिक्षा है और जो निजी जो भारत के जो विद्यालय हैं, जो कॉलेज हैं, उनको अधिक से अधिक अपनाया जाए और अधिक से अधिक जो भारतीय हैं उनको राष्ट्रीय जो शिक्षा है वो प्रदान की जाए। तो इस प्रकार उग्रवादियों ने जो साधन अपनाए उनमें स्वदेशी, बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा और निष्क्रिय प्रतिरोध जैसे साधनों को उन्होंने अपनाया।
अब देखिए, जैसा कि आपने देखा था कि उदारवादी जो प्रमुख नेता थे उसमें हमने देखा था गोपाल कृष्ण गोखले थे, फिरोज शाह मेहता थे, सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे। तो इसके अलावा जो उग्र राष्ट्रवादी जो नेता थे उसमें अभी मैंने आपको बताया है लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्र पाल, अरविंद घोष। तो ये सारे के सारे जो नेता हैं ये उग्र राष्ट्रवादी नेता हैं और इन का जो नेतृत्व था वो उग्र राष्ट्रवाद के विकास में काफ़ी सहायक सिद्ध हुआ। अब उग्र राष्ट्रवादियों के आंदोलन का यदि मूल्यांकन हम करते हैं तो हम देखते हैं कि इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि उग्रवाद के जन्म और विकास ने भारत में राष्ट्रीय आंदोलन पर बहुत स्वस्थ प्रभाव डाला। यद्यपि उदारवादी अपने देश के प्रति प्रेम करते थे, लेकिन उनके उनके जो साधन थे वो इतने अधिक प्रभावदायक नहीं थे। उग्रवादियों ने इस सत्य को भी समझा कि केवल प्रार्थनाओं से स्वतंत्रता तो दूर रही, अन्य किसी भी प्रकार के राजनीतिक सुधार हैं वो भी नहीं कराए जा सकते। इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए प्रभावशाली रचनात्मक कार्यक्रमों को अपनाया जाना चाहिए और उनके द्वारा अपनाए गए बहिष्कार स्वदेशी आंदोलन ने जनता में नई चेतना जागृत की, नई चेतना का संचार किया और यह आंदोलन केवल उग्रवादी आंदोलन ही नहीं रहा, अपितु एक जनवादी आंदोलन बन गया। उन्नीसवीं सदी तक राष्ट्रीयता उच्च शिक्षा प्राप्त संपन्न वर्ग की ही संपत्ति थी। उग्रवादियों द्वारा जो साधन अपनाए गए उन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन के कार्य क्षेत्र को व्यापक बनाया। राष्ट्रीय आंदोलन की वेगवती धारा के मध्य वर्गों तथा जनसाधारण तक पहुंचाने में सहायता प्रदान की। तो इस प्रकार जो उग्र राष्ट्रवादी हैं उन्होंने नव चेतना का संचार भारतीय जनमानस में किया। अब देखिए, हमने पिछले वीडियो में उदारवाद को डिस्कस किया था। आज के इस वीडियो में हमने उग्रवादी जो राष्ट्रवादी हैं उनको डिस्कस किया है। अब हम इन दोनों में थोड़ा सा तुलनात्मक नज़र डालते हैं, दोनों में जो प्रमुख अंतर हैं उनको समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, इस बात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि भारत को जो स्वतंत्रता मिली उसमें उदारवादियों का भी योगदान है और उग्र जो राष्ट्रवादी जो हैं उनका भी योगदान है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की दो धाराएँ रही। इन दोनों धाराओं का मूल उद्देश्य भारतीय जनता का हित साधना था, लेकिन यह हित साधन किस रूप में किया जा सकता था, इसके लिए दोनों ने अपने अपने साधनों को, अपनी अपनी तकनीकों को अपनाया और इस संबंध में इन दोनों जो विचारधाराएँ हैं इनमें पर्याप्त अंतर विद्यमान रहे।
मूल उद्देश्यों की अपेक्षा भी साधनों के संबंध में यह अंतर अधिक प्रमुख रूप से देखा जा सकता है। इन दोनों विचारधाराओं में जो अंतर विद्यमान रहे, उनको एक एक करके हम निम्न बिंदुओं के आधार पर स्पष्ट करने का प्रयास करेंगे। देखिए, पहला जो अंतर है वो ये है कि उदारवादी जो हैं वो वो भी स्वशासन को प्राप्त करना चाहते थे और जो उग्र राष्ट्रवादी हैं वो भी स्वशासन को प्राप्त करना चाहते थे। लेकिन स्वशासन से उदारवादियों का जो तात्पर्य था वो कर्मिक राजनीतिक सुधारों से था और उग्र राष्ट्रवादी हैं वो तात्कालिक सुधारों में विश्वास करते थे और उनका ये मानना था कि ब्रिटिश शासन को बनाए रखने के वे समर्थक नहीं थे। उनकी स्वराज्य की धारणा में ब्रिटिश सम्राट के प्रति राजभक्ति को कोई स्थान नहीं था और वे भारतीयों पर आधारित स्वराज तथा ब्रिटेन से शीघ्रातिशीघ्र संबंध विच्छेद करने के पक्ष में थे। कहने का मतलब ये है कि जो उदारवादी हैं वो ब्रिटिश शासन या ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत ही स्वशासन की स्थापना करना चाहते थे, जबकि जो उग्र राष्ट्रवादी हैं वो पूर्ण स्वराज्य में विश्वास करते थे। दूसरा जो अंतर है वो ये है कि उदारवादी हैं वो अंग्रेज़ों की न्यायप्रियता में विश्वास करते थे और वे सोचते थे कि अंग्रेज़ों को भारतीय दृष्टिकोण समझा दिया जाए तो वे स्वीकार कर लेंगे, लेकिन उदार जो उग्रवादी थे उनकी अंग्रेज़ों की न्यायप्रियता में तनिक भी आस्था नहीं थी और उनका तनिक भी विश्वास नहीं था। तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण अंतर है वो ये है साधनों के संबंध में अंतर। देखिए, उदारवादियों ने जो साधन अपनाए उनमें प्रार्थना पत्र, स्मृति पत्र, याचिकाएँ, प्रतिनिधिमंडल, इन साधनों को अपनाया और इनकी आलोचना करते हुए उग्र राष्ट्रवादियों ने उनको राजनीतिक भिक्षावृत्ति की संज्ञा दी। लेकिन उग्र राष्ट्रवादियों ने जो साधन अपनाए उनमें स्वदेशी, बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा और निष्क्रिय प्रतिरोध आदि जो साधन थे वो अपनाए। अगला जो सबसे महत्वपूर्ण जो कारण सॉरी जो अंतर है वो ये है कि उदारवादी जो हैं वो ब्रिटेन और भारत के जो हित हैं वो भारत के साथ जो ब्रिटेन के जो संबंध है वो भारत के हित में समझते थे। वे ऐसा सोचते थे कि ब्रिटिश शासन के अंतर्गत ही भारत का हित साधन संभव है। लेकिन इसके विपरीत उग्रवादियों की धारणा ये थी ब्रिटेन और भारत के हित एक दूसरे के विपरीत हैं और ब्रिटिश शासन भारत के विकास में कभी भी सहायक सिद्ध नहीं हो सकता।
पांचवा जो सबसे महत्वपूर्ण जो अंतर है वो ये था कि उदारवादी हैं वो पश्चिमी सभ्यता और संस्कृति से प्रभावित थे, जबकि उग्रवादी प्राचीन हिंदू धर्म सभ्यता और संस्कृति और उनके आधार पर विकसित हिंदू राष्ट्रीयता के पोषक थे। उदारवाद की प्रेरणा पश्चिम थी तो उग्रवाद की जो प्रेरणा है वो पूर्व थी। अगली जो सबसे महत्वपूर्ण जो अंतर है वो ये है कि उदारवादी हैं वो आराम की कुर्सी की राजनीति में विश्वास करते थे और गोखले जैसे कुछ नेताओं को छोड़कर सामान्यतः वे देश हित के लिए त्याग और कष्ट सहन करने को तैयार नहीं थे। लेकिन उग्रवादी देश के लिए त्याग और कष्ट सहन करने को आवश्यक मानते थे और स्वयं को इस कार्य हेतु सदैव तैयार रखते थे। अगला जो सबसे महत्वपूर्ण जो अंतर है वो कालक्रम के आधार पर भी हम देख सकते हैं कि उदारवादियों का जो कालक्रम था वो अठारह से लेकर 1905 तक था। इसके विपरीत उग्र राष्ट्रवादियों का जो कालक्रम था वो 1905 से लेकर 1920 तक था। उदारवाद के प्रमुख नेताओं में सुरेंद्र नाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले, फिरोज शाह मेहता, सुरेंद्र नाथ बनर्जी ये प्रमुख उदारवादी नेता थे, जबकि उग्रवादी जो राष्ट्रवादी जो नेता थे उनमें लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्रपाल आदि प्रमुख नेता थे। तो ये आज की इस वीडियो में हमने उग्रवादी राष्ट्रवाद का कालक्रम, उग्र राष्ट्रवाद के उदय के कारण, उनकी कार्य पद्धति, उनके साधन, उनका, उनके जो कार्य हैं उनका मूल्यांकन और उदारवादी और उग्रवादी राष्ट्रवाद में अंतर को डिस्कस किया है। आगे के वीडियो में हम गांधी युग के बारे में डिस्कस करेंगे। धन्यवाद।